हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आर्ट एंड कल्चर के कुछ टॉपिक डिस्कस करेंगे जो मई 2021 में चर्चा में थे। कौन-कौन से टॉपिक होंगे? पहला है सेनावस्था में बुद्ध की प्रतिमा स्थापित करने की बात की जा रही है। दूसरा है विश्व विरासत स्थल स्थलों की संभावित सूची भारत ने यूनेस्को को सौंप दी है। और तीसरा है राजभाषा का तुलु भाषा को राजभाषा का दर्जा प्राप्त करने की मांग की जा रही है। पहला टॉपिक है सेनावस्था में बुद्ध की प्रतिमा। ये किस ए, कौन स्थापित करने की बात कर रहा है? बुद्ध अंतर्राष्ट्रीय कल्याण मिशन मंदिर, जो कि सॉरी बुद्ध अंतर्राष्ट्रीय कल्याण मिशन मंदिर जो कि बोधगया में स्थित है। बुद्ध अंतर्राष्ट्रीय कल्याण मिशन मंदिर जो कि बोधगया में स्थित है। यह प्रतिमा क्या दर्शाती है? यह रोगी काया की अंतिम अवस्था को बताती है और परिनिर्वाण पूर्व अवस्था को बताती है। और यह प्रतिमा यह भी बताने का प्रयास करती है कि सभी प्राणियों में जागृत होने तथा मृत्यु और पुनर्जन्म के चक्र से मुक्त होने की क्षमता विद्यमान होती है। ये है Reclining Buddh. आप इनको देखेंगे कि ये आपके राइट हैंड में राइट हैंड में रिक्लाइनिंग होती है, यानी कि ये अपने दाहिने हाथ की तरफ लेटे हुए दर्शाया गया जाता है इस मूर्ति में। यह पहली बार गांधार कला शैली में चित्रित की गई थी 50 ईसा पूर्व से 75 ईस्वी के मध्य में। और कहाँ कहाँ Reclining Buddh की मूर्तियाँ हैं? पहला है, एक है अजंता जो कि भारत में स्थित है, कुशीनगर जो महापरिनिर्वाण स्थल है भी भारत में स्थित है, भावला बुद्ध भामला बुद्ध परिनिर्माण ये पाकिस्तान में है, बाफुन हिंदू मंदिर कंबोडिया में है और विंसन ताब्या बुद्ध प्रतिमा म्यांमार में है। ये आपको याद रखना इम्पोर्टेंट हो जाता है इस साल, क्योंकि ये सही जोड़ी मिलाने के लिए दे सकता है। अगला टॉपिक है विश्व विरासत स्थलों की संभावित सूची भारत ने यूनेस्को को सौंप दी है। उसमें से कौन कौन से स्थल है? टोटल छः स्थल उन्होंने सौंपा है, जिसमें से पहला है कांचीपुरम के मंदिर जो कि तमिलनाडु में स्थित है। यह वेगा वेगावती नदी के तट पर स्थित है यह शहर, और यहाँ के जो मंदिर हैं वो द्रविडियन शैली में बनाए गए हैं। कौन कौन से मुख्य मंदिर हैं? एकम्बेश्वर मंदिर और कैलाशनाथ मंदिर, ये दोनों शिव जी को समर्पित हैं। और वरदराज पेरुमल मंदिर और उलगलंदा मंदिर, ये दोनों विष्णु जी को समर्पित हैं। दूसरा स्थान है हायर वेंकल महापाषाण स्थल, यह कर्नाटका में अवस्थित है। यह भारतीय प्रागैतिहासिक लौह युगीन महापाषाण संस्कृति के के अनुष्ठान प्रथाओं व अंत्येष्टि के बारे में व अंत्येष्टि के बारे में जानकारी देता है। कौन? ये हायर वेंकल महापाषाण स्थल है। यहाँ प्रागैतिहासिक कालीन शैल चित्रकला भी पाई जाती है, जिसमें मानव आकृति, फरसाधारी घुड़सवार, मोर, हिरण आदि के चित्र मिलते हैं।
महापाषाण जनरली उसी सेंस में कहा जाता है कि जब लोगों की अंत्येष्टि करने के लिए बड़े-बड़े पत्थरों से घेर के ऐसे रख दिया जाता है, वही एक आपका महापाषाण उनको कहा जाता है। तीसरा है सैन्य मराठा स्थापत्य कला, जो कि महाराष्ट्र में है। यह छत्रपति शिवाजी महाराज के काल में निर्मित, यानी कि सत्रहवीं सदी, सत्रहवीं सदी में निर्मित किले शामिल करता है। इसमें कौन कौन से हैं? शिवनेरी किला, जहां शिवाजी महाराज का जन्म हुआ, और अलीबाग का किला जहां महाराज का सैन्य अड्डा था, और राजगढ़ का किला जहां महाराज ने सबसे लंबे समय तक 26 साल लगभग नियंत्रण किया। कहाँ? राजगढ़ के किले में। अगला स्थान है सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, जो कि मध्य प्रदेश में है। यह एमपी का फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। कौन? सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, जिसे 1999 में बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था। और सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में भारत की लगभग 17% बाघ की आबादी निवास करती है। और यहाँ इसी के आस, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के आसपास 55 शैल आश्रय हैं, जो कि 1500 से 10,000 वर्ष पुराने हैं, जहाँ हाथी, बैग, हाथी, बाघ, हिरण के चित्र मिलते हैं। पांचवा स्थान है भेड़ा घाट, लम्हेटा घाट, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, जबलपुर सिटी के पास। यह नर्मदा नदी पर स्थित है भेड़ा घाट, और भारत का ग्रैंड कैनियन कहा जाता है भेड़ा घाट। यहाँ डायनासोर के जीवाश्म भी पाए जाते हैं। और वाराणसी के कुछ घाट शामिल किए गए हैं जो कि यूपी में हैं। महाराष्ट्र मत्स्य पुराण में उल्लिखित पंच तीर्थ के पांच घाट स्थित हैं। कहाँ? वाराणसी में। कौन कौन से हैं? आदिकेशव घाट, पंचगंगा घाट, दशाश्वमेध घाट, मणिकर्णिका घाट और असी घाट। तीसरा टॉपिक है कर्नाटक और केरल में तुलु भाषा को राजभाषा का दर्जा प्रदान करने के लिए आठवीं अनुसूची में शामिल करने का अभियान शामिल किया गया है। राजभाषा का दर्जा किसे मिलता है? जो कि भाग सत्रह के आठवीं अनुसूची में जो भाषा शामिल हो जाती है उसे राजभाषा का दर्जा प्राप्त कर दे दी, उसे राजभाषा का दर्जा दे दिया जाता है। इससे संबंधित अनुच्छेद तीन सौ तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक के बीच में स्थित है। ये यूनेस्को द्वारा प्रकाशित यूनेस्को द्वारा प्रकाशित atlas of the world language in danger के अनुसार तुलु भाषा एक सुभेद्य भाषा है। तुलु भाषा एक सुभेद्य भाषा है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और दूसरा है कि atlas of the world in danger की रिपोर्ट कौन जारी करता है? यूनेस्को। ये इंपॉर्टेंट एक हो जाता है। और यूलू उद्घोषणा, यूलू प्रोक्लेमेशन भा, भाषाई विविधता के संरक्षण के लिए समर्पित यूनेस्को का एक दस्तावेज है, ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। यूलू उद्घोषणा और तुलु एक सुभेद्य भाषा है। अगर आप भूलें यूलू उद्घोषणा किससे संबंधित है तो यूलू को आप तुलु से कनेक्ट कर सकते हैं। तुलु एक द्रविड़ियन लैंग्वेज है।
आठवीं अनुसूची का उद्देश्य क्या है? यह हिंदी भाषा को प्रोत्साहित करती है और हिंदी के प्रगतिशील उपयोग को बढ़ावा देती है आठवीं अनुसूची। और आठवीं अनुसूची भारत को बहुभाषीय देश के रूप में मान्यता प्रदान करता है। ये नहीं कहता कि हिंदी को ही राजभाषा बनाओ, लेकिन इसको बनाने के लिए प्रोत्साहित करती है लोगों को। और आठवीं अनुसूची का क्या एक फैक्ट है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए संविधान में कोई मानदंड उल्लेखित नहीं है। अगर ऐसा क्वेश्चन दे दे संविधान में कोई अनुच्छेद उल्लेखित नहीं है तो ये गलत होगा। मानदंड की किस भाषा में क्या, कैसी भाषा होनी चाहिए, कैसी उसका लिपि होनी चाहिए, ये उल्लिखित नहीं है। राष्ट्रीय धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यक आयोग की अनुशंसा पर केंद्र सरकार संविधान संशोधन करके समाविष्ट करती है किसे, किसी भाषा को आठवीं अनुसूची में। इतने ही टॉपिक थे। Okay, keep learning.